हाई मेरा नाम है सूरज और हाँ मैं मिक्कू देखा भाईया हमन के यहाँ फिलिम चले ले सिर्फ हीरो के दम पे हूँ मैं अगर नाम सल्मान खान का बात था हूँ फिलिम पहले ही सुपर हिट हो जाले लेकिन वहीं इसकी दूसरी तरफ दह केरला स्टोरी एक एसी फीमेल लीड मूवी है जिसने अभी तक किसी भी दूसरे एक्टरेस की मूवी से ज़्यादा पैसे कमाए हैं जी हाँ दोस्तो इस मूवी ने अब तक 11 दिनों में टोटल 146 करोड रुपे कमाए हैं जहां एक से बढ़कर एक सुपरिस्टार के फीलिम सो करोड का अगड़ा छूनई के पावत और एक एक करके फ्लोप हो जा था मगर ओजे एगोई स्मॉल बजट के फीलिम अपने दूसर को हपता में दबा के कमाई करद भिया जी हां दोस्तो अभी रिसेंटली रिलीज हुई मूवी छद्रप्रती और आईबी सेवन वन इन फिल्मों के सोज खाली जा रहे हैं वहीं उसकी दूसरी तरप दा केरला स्टोरी अपने दूसरे हपते में भी थेटर के बाहर हाउसफुल का बोर्ड लगवाने पे लोगों को मजबूर कर रही है जहां विद्दु जामवाल के फिल्म आईबी सेवन वन रिजो के चार दिन के भी तर आट करोड च्यासी लाफ रुपया कमईले बाड़े ओही जे दा केरला स्टोरी अपने दूसरे हपता यानी रिलीस के 11 दिन बाद वीकेंड के दूसरे मंडे को सांदार 10 करोड रुपय का कलेक्शन करती है जोकि बहुत बड़ी बात है और अभी हाली में सल्मान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान ने अभी तक सिर्फ और सिर्फ 110 करोड रुपय ही कमाए हैं वहीं ओकरे दूसरे ओर दा केरला स्टोरी जेमन ना तो कवनो बहुत बड़ सुपरस्टार बा और ना ही कवनो बड़ डारेक्टर ओकरे बावजुदी फिलिम ने सल्मान खान के फिलिम केउ का भाई केउ के जान के रिकोर्ड तोड़ के मात्र ग्यारा दिन में 135 करोड रुप के बजट में बनने वाली फिल्म दा केरला स्टोरी जिसका नाई ढंक से प्रमोशन किया हो और वहीं कई लोग इसे जूटी कहानी बोल रहे हैं उसी के साथ इसे वेस्ट बेंगोल में भी इस मूवी को बेन कर दिया गया है उसके बावजुद इस मूवी को देखने लोग भ देखने हर कोई गया था ठीक उसी तरह दा केरला स्टोरी को भी लोग दूसरी कस्मीर फाइल्स बना देंगे काहें खाती रभू जमान नहीं खेकी कौनों फिल्म के रीमेक बना के और उमन बर्ड सुपर स्टार के डाल देवा जाता हूँ फिल्म बॉक्स आफिस पर एक्द यह आपको अंदर से हिला के रख देगी और वहीं अगर आपने यह मूवी देख लिये हैं तो हमें कमेंट करके बताईए कि यह आपको कैसी लगी और जाते जाते वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए